अगर किसी से कुफर जो है वो सरजद हो जाए यानि कुफर जुमला बोल दे तो क्या उसकी पीछी सारी अबादतों को यानि नमाजों को गजा करना होगा या फिर नहीं करना होगा तो देखें अगर कोई शक्स माज़ अल्ला मुर्तद हो गया यानि उसने कुफर जुमला बोला और गलती से उसके मुझे निकल गया जिस पर हुक्व में कुफर आया तो ऐसी सूरत में जो उसकी मुसल्मान होने की हालत में नमाज-चजा थी यानि जब तहुसने कुफर नहीं बोला तो उसने पहले अबादत अगजा अपनी कर रखे थी तो वो तमाम की तमाम जो हो अदा करेगा यानि ये किसी की पिछली नमाजे 500 कजा थी और वो बाद में आके बीच में उसने कोई सा कुफर या जुमला बोला तो कुफर बोलने के बाद वजब वो वापस तौबा के बाद इमान लाएगा कलमा वगेरा पड़ेगा तो जो पिछली 500 नमाजे पिछली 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 पिछल है कि अगर वो हैसियत रखता है कि उस पे हज फर्ज हो गया तो उसको हज करना होगा कि वो फिर से हज एक दफ़ा अपने फर्ज को दुबारा से अदा करें बाकी है कि अगर उसने नमाजे पढ़ ली है पिछली जिंदगी की इमान की हालत में तो वो अदा हैं उसकी खजा नह नाफ नहीं है तो उनको फिर दुबारा हिमान लाने के बाद कजा मुकमल उसको करनी होगी नाकि हज कर ले उन्हें नमाजों की या जो रोजे वो रख चुका है उन रोजों को फिर से दोहराने की जरूरत नहीं है पुरनवार बनाया